नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम हॉर्नबिल की सारी पोएम्स को यहाँ पर देखने वाले हैं। तो आप देखते रहिएगा इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम एक एक करके सारी पोएम्स को कवर करेंगे, उनका एक सॉलिड एक्सप्लेनेशन देखेंगे। मैं आपको उसके पोएटिक डिवाइसेस, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एमसीक्यूज, ये सारी चीज़ें यहाँ पर इस वीडियो के अंदर कवर करवा दूंगा। तो बिल्कुल यार ये कमाल का वन शॉट वीडियो होने वाला है और लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम CBSE Class 11 को स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले हम पोएम सेक्शन को कवर करेंगे और उसके बाद फिर हम प्रोज सेक्शन को भी बिल्कुल कंप्लीटली यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो आप देखते रहिएगा इस वीडियो को। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं poem one of the Hornbill class 11th और इसका नाम है फोटोग्राफ। इस पोएम को लिखा गया है शर्ली टाउलसन के द्वारा और इस पोएम के अंदर जो शर्ली हैं, हमारी पोएट हैं, वो अपनी मदर की मेमोरीज़ को रिकॉल करती है और उनके पास एक फ़ोटोग्राफ रहता है। उस फ़ोटोग्राफ के अंदर उनकी मम्मा की एज रहती बारह ईयर्स एंड उनकी मम्मी को अब मरे हुए बारह साल हो चुके थे। और इस कंप्लीट चैप्टर के अंदर, कंप्लीट पोएम के अंदर उनको इतना ज़्यादा दुख है जिसको शब्दों में इतनी आसानी से बयां नहीं कर पा रही है। तो ये जो आपको स्क्रीन्स पर देखने को मिल रही है मोहतरमा, इनका नाम है शर्ली टाउलसन। इनका नाम आप याद रखिएगा क्योंकि जब आप आंसर राइटिंग करेंगे तो फिर आप इनके नाम को यूज़ कर सकते हैं। बढ़ते अब हम आगे और कंप्लीट पोएम की समरी को अगर हम देखें तो इस पोएम के अंदर जैसा मैंने आपको बताया कि पोएट ने अपनी माँ को एक ट्रिब्यूट दिया है और इसके अंदर हमें एक फ़ोटोग्राफ के बारे में देखना है जिसमें आपको तीन फीमेल्स देखने को मिलेगी। बीचों बीच रहेगी पोएट की मम्मी और आसपास रहेंगी उनकी दो कजिन डॉली एंड बेटी। और वो दोनों अपने अंकल, मतलब तीनों जो बहनें हैं वो अपने अंकल के साथ जाती है बीच पर और तभी वहाँ पर अंकल जो रहते हैं पोएट की मम्मी के अंकल, वो उनका फ़ोटोग्राफ वहाँ पर देखते हैं, वो उसको खींचते हैं, क्लिक करते हैं। देन इसमें यही बताया गया है कि जो पोएट है उसकी मम्मी की जो फेवरेट मेमोरी है वो है बीच का हॉलीडे, जबकि जो हमारी पोएट है उसकी फेवरेट जो यादें हैं वो उसकी मम्मी की स्माइल है। देन बहुत ही कमाल और धमाल तरीके से इस चैप्टर में सारी चीज़ों को लिखा गया है, मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखेंगे, तो आप चाहें तो अपनी हॉर्नबिल की किताब को खोल सकते हैं और उसके अंदर जो ये पोएम है द फोटोग्राफ, इसकी फर्स्ट फोर लाइंस को अब हमें यहाँ पर पढ़ना है। तो फर्स्ट फोर लाइंस में लिखा हुआ है the cardboard shows me how it was when the two girls girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hand and the and she the big girl some twelve years और सो। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है उसको हम देखते हैं। तो इंपॉर्टेंट शब्द है हमारे पास पेडलिंग। पेडलिंग का मतलब होता है वॉकिंग, है ना, तो बीच के किनारे पर चलना उसको बोलते हैं पेडलिंग। तो इन लाइंस के अंदर पोएट यार एक ओल्ड फोटोग्राफ को देख रही है जो कि कार्डबोर्ड से बना हुआ है और तीन गर्ल्स इस पिक्चर के अंदर आपको देखने को मिलेगी जो कि बीच पर एक दूसरे का हाथ पकड़ कर वॉकिंग कर रही है। जो मिडिल में गर्ल है वो टॉलेस्ट है और सबसे ओल्डेस्ट है, सबसे बड़ी है, एंड जो आसपास दो लड़कियां हैं वो यंगर हैं, मतलब वो छोटी हैं।
The girl in the middle is the poet's mother और जो मिडिल में जो लड़की है वो पोएट की मम्मी है। एंड uh, उनकी उम्र उस टाइम पे जब फोटोग्राफ खींचा गया था तब 12 साल के आसपास थी। लाइन फाइव टू नाइन को आप पढ़िएगा आप। All three stood still to smile though their hair at the uncle with the camera, a sweet face, my mother's, that was before I was born, and the sea which appears to have changed less, washed their terribly transient feet. तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट शब्द है ट्रांजिएंट, जिसका मतलब होता है टेम्प्ररी या शॉर्ट टर्म, ऐसी चीज़ जो कि बहुत कम समय तक चले। तो इन लाइंस के अंदर फोटोग्राफ जो पोएट है वो डिस्क्राइब करती है कि कैसे फोटोग्राफ को लिया गया था। जो उसकी मम्मी के अंकल हैं उन्होंने इस फोटोग्राफ को लिया था और तीनों लड़कियों से बोला था कि अच्छा आप यहाँ पर रुको और पॉज करो। All three of them left their wet hair, है ना। अब बीच के आसपास वो थे तो उनके बाल एकदम गीले थे, तो वो गीले गीले बालों में ही वहाँ पर एकदम स्माइल कर देते हैं कैमरा की तरफ। पोएट का जो अटेंशन है वो उसकी मम्मी के फेस के ऊपर जाता है और वो उसकी मम्मी के फेस को एकदम स्वीट फेस की तरह डिस्क्राइब करती है। इस फोटोग्राफ को लिया गया था बहुत समय पहले जब पोएट का जन्म भी नहीं हुआ था, और पोएट बोलती है उनके पैरों को, उनकी बॉडी को देखकर बोलती है कि it is very terribly transient. Terribly transient का मतलब क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा टेम्प्रेरी। मतलब यहाँ पर बताया गया है कि देखो इंसान का जीवन कितना टेम्प्रेरी है। आज से कुछ साल पहले उसकी मम्मी उनके बीच में थी और आज उसकी मम्मी लोगों के बीच में नहीं है, है ना, वो भगवान को प्यारी हो चुकी है। और जो सी है भाई साहब वो तो अभी भी वैसा ही है जैसा सालों पहले था। ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया है कि सी तो बिल्कुल न के बराबर चेंज हुआ है, लेकिन जो इंसान है वो तो भाई बदल ही गया है, वो तो मर ही गया है। अब अगली लाइन है कि some twenty thirty years later she would laugh at the snapshot, see Betty and Dolly, she would say and look how they are dress for the beach holiday. So यहाँ पर स्नैपशॉट है ना, ये आपकी किताब भी है और स्नैपशॉट का मतलब होता है फोटोग्राफ। तो यहाँ पर बताया गया है कि कुछ बीस तीस सालों बाद जो उसकी मदर है वो फोटोग्राफ को देखेगी और हंसेगी और वो उसकी कज़न्स को भी बोलेगी कि देखो बेटी डॉली, तुम लोगों ने कैसे यहाँ पर ड्रेस पहन रखा है, मतलब हम तीनों ने ही कैसे यहाँ पर ड्रेस पहन रखी है, क्योंकि आज के ज़माने में यार बीच में लोग अलग प्रकार की ड्रेस पहनते हैं और इन लोगों ने एकदम फुल फुल स्लीव्स की ड्रेसेस पहन रखी है। सो, यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस चीज़ को देखकर हंसेंगी और फिर ये भी डिस्कस करेंगी कि यार हमें फ़ोटोग्राफ लेने से पहले थोड़ा सा अपने बालों को सही कर लेना चाहिए था और थोड़ा और अच्छे से पोज करना चाहिए था। अब नेक्स्ट लाइन्स हैं कि was her past, mine is her laughter, both wry with the laboured ease of loss. तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट शब्द है राय। राय का मतलब होता है आई आयरॉनिक या मॉकिंग, है ना, किसी का मजाक उड़ाना। और पोएट यहाँ पर रिकॉल करती है सी हॉलीडे को कि ये तो यार मेरी मम्मी की फेवरेट मेमोरी थी पास से। और पोएट बोलती कि मेरा जो फेवरेट मोमेंट है वो मेरी मम्मी का लाफ्टर है, वो उनकी स्माइल है।
Both the women would think about those past memories, है ना, दोनों ही अपने बीते हुए पलों को देखेंगे, सोचेंगे उसके बारे में, और लेकिन दोनों ही उसको वापस नहीं जी पाएगी क्योंकि जो उसकी मम्मी है वो तो अब उनके बीच में रही नहीं है, तो कैसे वो बीच पर जाएगी हॉलीडे मनाने। और अब सिंस पोएट की जो फेवरेट मेमोरी वो उसकी मम्मी का लाफ्टर थी, और अब सिंस उसकी मम्मी नहीं रही है तो उसके लाफ्टर को लाइव एंजॉय नहीं कर पाएगी। तो अब दोनों ने ही कुछ ऐसी चीज़ें खो दी है जो कि अब वो वापस से नहीं पा सकती हैं। नेक्स्ट लाइन है अपने पास, now she would, she is been dead nearly as many as as the girl lived, and uh, of these circumstances there is nothing to say at all, it's silence silences. तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट शब्द है साइलेंस, जिसका मतलब होता है कंप्लीट एब्सेंस ऑफ साउंड, है ना, बिल्कुल आवाज़ नहीं निकलना। सो, इन लाइंस के अंदर पोएट बोलती है कि जो उसकी मम्मी है उसको मरे अब 12 साल हो चुके हैं, मतलब जब फोटोग्राफ लिया गया था तब उनकी उम्र 12 साल थी और अब उनको मरे हुए ही 12 साल हो चुके हैं जब वो उस फोटोग्राफ को देख रही है वापस से। वेनेवर वो पोएट के बारे में देखती, वेनेवर जो भी पोएट है अपनी वो मम्मी की डेथ के बारे में सोचती है तो एक्सप्लेन नहीं कर पाती यार कि इसका क्या इफेक्ट पड़ा है उसके ऊपर। एंड डेथ ने साइलेंस कर दिया है उसकी माँ को, जिसने यहाँ पर जो हमारी पोएट है उसको भी एकदम स्पीचलेस कर दिया है और वो बिल्कुल कुछ ज़्यादा बोल नहीं पा रही है। मतलब जो मैंने शुरू में आपको बताया था ना कि शब्दों में उसको बयां नहीं कर पा रही है।
तो अब मैं आपको एक बड़े से इवेंट के बारे में बताता हूँ जिसका मैं खुद भी पार्ट बनने वाला हूँ। आज टीचर्स डे, और वैसे तो हर एक टीचर्स डे बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है मेरे लिए, लेकिन आज का जो ये इवेंट है इसके कारण ये टीचर्स डे और ज़्यादा स्पेशल हो चुका है। और मैं लाइव इस Unacademy One इवेंट को यहाँ पर ज्वाइन करने वाला हूँ। एकदम फ्री इवेंट है, आप ज़रूर से इस इवेंट को देखिएगा। शाम को छः बजे फिफ्थ ऑफ सितंबर को ये वाला इवेंट लाइव रहेगा, जहाँ पर इंडिया के बहुत बड़े-बड़े क्रिएटर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही यार यहाँ पर अनअकैडमी आपके लिए लाने वाला है कुछ बहुत बड़े-बड़े अनाउंसमेंट्स और सरप्राइजेस, तो ज़रूर से यार आप इस इवेंट को ज्वाइन कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा जिससे आप डायरेक्टली उस स्ट्रीम को देख पाएंगे और, अ, मैं खुद आपके साथ वहाँ पर लाइव मौजूद रहूँगा।
बढ़ते हम आगे और अब कुछ लिटरेरी डिवाइस देख लेते हैं। तो लिटरेरी डिवाइस मतलब क्या होता है, फिगर ऑफ स्पीच या पोइटिक डिवाइसेस, जो कि किसी भी टेक्स्ट को, किसी भी पोएम के अंदर चार चांद लगा देते हैं, उसकी सुंदरता को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो सबसे पहले आ जाता है हमारे पास एलिट्रेशन। एलिट्रेशन मतलब क्या होता है, repetition of a consonant sound at the beginning. जैसे स्टूड स्टिल, यहाँ पर आप देख सकते हैं एस और एस रिपीट हो रहा है, though there T T repeat, my mother M M repeat हो रहा है, टेरिबली ट्रांजिएंट, साइलेंस साइलेंसेस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे के शब्द रिपीट हो रहे हैं, तो जब वो आगे का एक अक्षर रिपीट होता है तो उसको हम बोलते हैं एलिट्रेशन। नेक्स्ट आ जाता है ऑक्सीमोरॉन। तो ऑक्सीमोरॉन मतलब क्या होता है, जब अपोजिट शब्दों का यूज़ किया जाता है, जैसे लेबर्ड ईज, तो लेबर मतलब बहुत परिश्रम करना, ईज मतलब बहुत ज़्यादा आसानी होना, तो दोनों अपोजिट हैं। एपिटेट, एपिटेट का मतलब क्या होता है कि जब हम किसी भी फ्रेज से एक्सप्रेस करते हैं कोई भी क्वालिटी ऑफ ए पर्सन को, तो उसको बोलते हैं एपिटेट या फिर ट्रांसफर्ड एपिटेट। तो यहाँ पर जैसा आप देख सकते हैं टेरिबली ट्रांजिएंट, तो ट्रांजिएंट सिर्फ लिखते तो भी काम चल जाता, लेकिन यहाँ पर हमने एक और किस चीज़ का यूज़ किया है, टेरिबली का। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका एपिटेट आपको अप्लाई होते हुए दिखेगा।
Then अब कुछ एमसीक्यूज हम देख लेते हैं यार। तो इंग्लिश लिटरेचर फोटोग्राफ्स है, पोएट कौन है, तो आप इनके आंसर्स कमेंट बॉक्स में भी हमें दे सकते हैं वीडियो पॉज करके। तो Shirley Toulson is the poet of this photograph. Photograph poem किसके बारे में, तो ये बारे में है यार, it is tribute to the poet's mother. Poet की माँ को ये एक ट्रिब्यूट है। किस एज में फोटोग्राफ लिया गया था, जब पोएट 12 साल की थी, option number C. When did her mother die, तो अब मरे हुए कितने उनको साल हो चुके हैं, तो 12 साल अब मरे हुए उनको हो चुके हैं, तो ऑप्शन नंबर डी। कितने पीपल हैं फोटोग्राफ में, तो फोटोग्राफ में 3 लड़कियां हैं, तो 3 girls, option number B. Then which material से फ्रेम बना हुआ है, तो कार्डबोर्ड का फ्रेम बना हुआ है, ऑप्शन नंबर ए। सेवेंथ प्रश्न है कि who are on both sides of the mother, कौन है बोथ साइड्स पे, तो कजिन से भाई साहब Betty and Dolly, option number A. What are the three of them doing in the photograph में वो क्या कर रहे हैं, तो they are holding hands and they went for paddling, तो वो फिर आके बीच पर वॉकिंग के लिए जाते हैं। Then who took the photograph, तो जो अंकल थे उन्होंने फोटोग्राफ लिया था, so option number B. Last प्रश्न है आपके पास कि what does terribly transient feet mean, यहाँ से आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आ सकता है। तो इसका मतलब होता है ये रिप्रेजेंट करता है मदर को, जो कि बहुत कम चेंज हुई है, है ना, मदर के फीट को रिप्रेजेंट करता है जो एकदम चेंज हो चुके हैं टाइम से, लेकिन see it remain the same, है ना, वो तो वैसा का वैसा ही है। सो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो, तो उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, हम आपके सभी डाउट्स को यहाँ पर क्लियर करेंगे। आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा, ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम हॉर्नबिल की पोएम the laburnum top को यहाँ पर देखने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम एकदम कमाल धमाल तरीके से इस पोएम को देखने वाले हैं। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं हॉर्नबिल की सेकंड पोएम जिसका नाम है the laburnum top. और यार ये एक बहुत ही कमाल की पोएम है जिसको लिखा है टेड ह्यूजेस ने। एंड, uh, इस पोएम के अंदर एक बर्ड और ट्री के बीच के रिलेशनशिप के बारे में बताया गया है कि कैसे दोनों के बीच का जो रिलेशन है वो एकदम रीपेइंग है, दोनों एक दूसरे को कुछ न कुछ चीज़ यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। ट्री को यहाँ पर दर्शाया गया है एक येलो, साइलेंट और डेथ लाइक, क्योंकि यार अभी जो सीज़न है उसके अंदर पत्ते झड़ते हैं और इस मौसम के अंदर जो ट्री है एकदम से डेथ लाइक है, मतलब उसमें कोई भी ज़्यादा मूवमेंट नहीं हो रहा है। वहीं पर जो यंग बर्ड है वो बहुत ही एंथुजियास्टिक है और चीयरिंग है।
फिर वो जो बर्ड है जैसे ही उस ट्री पर आती है एकदम से उस ट्री पर हलचल स्टार्ट हो जाती है, ट्री वापस से एकदम ब्लॉसमिंग हो जाता है, उसका जो डेथ लाइक सीन था वो एकदम ख़त्म हो जाता है। लेकिन वो बर्ड जैसे ही वहाँ से जाती है वापस से ट्री डेथ लाइक हो जाता है। तो इसको हम यहाँ पर बहुत ही अच्छे से पढ़ने वाले हैं और, अ, इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स हैं और लिटरेरी डिवाइसेज हैं वो भी मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। तो बढ़ते हैं हम आगे और लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को हम देखेंगे तो आप अपनी किताब को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट जो तीन लाइन्स है उसमें the laburnum top is silent quite still in the afternoon yellow September sunlight a few leaves yellowing all eight seeds fallen. तो इसमें यार एक इंपॉर्टेंट शब्द है लेबर्नम, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि चैप्टर का नाम भी है the laburnum tree. So laburnum क्या होता है यार, बेसिकली एक शॉर्ट ट्री होता है विथ हैंगिंग ब्रांचेस। तो जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं एक छोटा सा ट्री है जिसकी जो ब्रांचेस हैं वो लटक रही हैं। इसमें येलो फ्लावर्स रहते हैं और इसके जो सीड्स रहते हैं वो बहुत ज़्यादा पॉइजनस रहते हैं, मतलब अगर कोई खा ले तो भाई साहब उसका काम तमाम हो जाए। Then क्या इस लाइंस में बोला जा रहा है इसको हम देख लेते हैं। तो इन the above lines जो पोएट है वो बताता है कि जो येलो ट्री है वो, अ, मतलब जो लेबर्नम ट्री है उसकी लीव्स एकदम से येलो हैं और ट्री का जो एकदम टॉप है वो स्टिल है, साइलेंट है, एकदम से थमासा हुआ है, है ना। और ये डे टाइम है, सितंबर का महीना है। Now it is autumn season and all the seeds of the tree had fallen. तो ऑटम सीजन मतलब पतझड़ का सीजन और इसके अंदर जितने भी यहाँ पर इसके सीड्स हैं वो सब नीचे गिर चुके हैं। Now poet use करता है यहाँ पर शब्द येलो को, तो येलो दो चीज़ों को दर्शाता है। पहला तो ये सनलाइट को दर्शाता है क्योंकि सनलाइट का कलर भी येलो होता है, और दूसरा ये लीव्स को दर्शाता है क्योंकि लीव्स का कलर भी यहाँ पर कैसा दर्शाया गया है, येलो दर्शाया गया है ना। तो येलो का मतलब क्या होता है, जब लीव्स का कलर किसी भी ट्री में येलो हो जाए ना, इसका मतलब है कि वो सुखाने वाली कंडीशन में आ चुकी है, मतलब वो ड्राई हो चुकी है, है ना। क्योंकि एकदम अगर, अ, हेल्दी लीव्स रहती हैं तो वो ग्रीन कलर की रहती है। सो येलो सिंबलाइज करता है साइलेंस, डेथ और ब्यूटी को, क्योंकि एट the same time वो जो कंप्लीट लैंडस्केप रहता है वो एकदम ब्यूटीफुल सा हो जाता है। सो, इस कंप्लीट सीन को कौन से कलर से दर्शाया गया है, येलो से, है ना। तो आपसे सब्जेक्टिव में प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन सा कलर है जो कि सबसे ज़्यादा डोमिनेंट है इस पोएम के अंदर, तो आप बताना येलो कलर है, क्योंकि येलो लीव्स को भी दर्शा रहा है, सनलाइट को दर्शा रहा है, डेथ, साइलेंस, ब्यूटी सबको दर्शा रहा है। तो बहुत ही मस्त क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। Then इसके बाद नेक्स्ट लाइन से अपने पास till the goldfinch comes with a twitching chirrup, a suddenness, a startlement at the branch end, then sleek as lizard and alert and abrupt she enters the thickness and, uh, a machine starts up of chittering and a tremor of wings and trillings, the whole tree trembles and thrills. तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, तो गोल्डफिंच एक यार स्मॉल सिंगिंग बर्ड है, है ना। सो गोल्डफिंच कौन से, एक स्मॉल सिंगिंग बर्ड है, जैसे अपने यहाँ पर रहती है ना कोयल, तो इस प्रकार की एक बर्ड है जिसके येलो फेदर्स हैं और विंग्स, अ, भी उसके येलो कलर के ही हैं। Then उसके बाद ट्विचिंग मतलब होता है सडन जर्की मूवमेंट, है ना। तो जर्क ले लेके आगे बढ़ना उसको बोलते हैं ट्विचिंग।
नेक्स्ट वर्ड है अपने पास चिरप। चिरप का मतलब होता है कि जब bird repeated high pitched sound निकालती है ना, तो बर्ड जो चहचहाती है उसको अपन चिरपिंग बोलते हैं। स्टार्टलमेंट मतलब होता है शोइंग सडन शॉक, है ना, तो एकदम से अगर किसी को शॉक लग जाए तो उसको अपन बोलते हैं स्टार्टलमेंट, है ना, जैसे बिजली का झटका लग जाना। Then abrupt मतलब होता है एकदम रैपिड, है ना, बोलते हैं ना कि यार एकदम एब्रप्टली तूने इस काम को क्यों छोड़ दिया, तो एकदम रैपिडली इस काम को क्यों तूने छोड़ दिया है, है ना। Then बढ़ते हैं अपन आगे, कुछ और शब्द हैं जैसे चिटरिंग। चिटरिंग का मतलब होता है कि वही चहचहाना। ट्रेमर ऑफ विंग्स मतलब इनवॉलेंट्री वाइब्रेशन ऑफ विंग्स, है ना, तो खुशी के मारे एकदम विंग्स, विंग्स को फड़फड़ाना। ट्रिलिंग्स मतलब होता है वही चहचहाना, चिरपिंग, है ना। ट्रेम्बल का मतलब होता है शेक होना, और थ्रिल मतलब होता है एक सडन फीलिंग ऑफ एक्साइटमेंट। जैसे आप ऋषिकेश साइड जाएंगे तो वहाँ पर आपको एकदम एक्साइटमेंट वाली फीलिंग रहेगी किसी भी एडवेंचरस स्पोर्ट को करने में। Then इस पैरा में बोला गया है कि जो गोल्डफिंच बर्ड है वो आती है to the end of the death like scene of the tree, ठीक है, तो ट्री के सबसे एज पर आके वो बैठती है एंड वहाँ पर आके वो चिरप करती है ना, चहचहाती है। So bird while being rapid, alert and precautious like a lizard, है ना, तो बिल्कुल आसपास वो देख के आगे बढ़ती है क्योंकि आगे उसके छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, तो वो देखना चाहती है कि भाई कोई ऊपर से बाज, चील, कौवा तो नहीं देख रहा है, वरना वो मेरे बच्चों पर हमला कर सकता है। तो एकदम रैपिड प्रिकॉशनरी लिजार्ड की तरह बिल्कुल देख सोच समझ के वो आगे बढ़ती है and sits on the branch of the tree, ठीक है, तो ट्री की ब्रांच पर पहुंच जाती है। As she move towards thickness of the branch, तो जैसे ही वो ब्रांच की थिकनेस पर जाती है तो उसके जो यंगर बच्चे हैं, है ना, वो क्रिप करना स्टार्ट कर देते हैं एंड वो अपने विंग्स को वाइब्रेट करते हैं कि मम्मी आ गई, मम्मी आ गई, एंड बिल्कुल एक मशीन की तरह वो सारी चीज़ें साउंड हो रही होती है। Now because जो मूवमेंट होता है बर्ड का एंड हर यंग वंस, तो इस मूवमेंट के कारण, इस वाइब्रेशन के कारण, इस शेकिंग के कारण क्या होता है कि वापस से वो जो ट्री है वो एकदम से उसमें लाइफ आ जाती है ना, it start to shake and thrill, तो बिल्कुल ट्री में भी जान से आ जाती है। ना पोएट यहाँ पर दो अपोजिट सिनेरियोज बताता है ट्री का। पहला तो जब बर्ड नहीं आई थी तो बिल्कुल डेथ लाइक सीन था, और जैसे बर्ड आ जाती है तो भाई साहब वापस से वो खिल जाता है और एकदम मस्त वहाँ पर सीन बन जाता है। Then इसके बाद नेक्स्ट लाइन से अपने पास, it is the engine of our family, she strokes it full then flirts out to the branch and showing her bared face identity mask. Flirts out का मतलब होता है यहाँ पर लीड ऑन टू, है ना, मतलब आगे की तरफ जाना। ये वो वाला फुल फ्लर्ट नहीं है जो कि <laughs> क्लास में किया जाता है। Then stokes, stokes मतलब क्या होता है, add fuel to the engine, है ना, तो स्ट्रोक मारना मतलब वही गति प्राप्त करना। तो जब जैसे आपकी मोटरसाइकिल, कार कुछ भी जब चलती है ना तो उसके अंदर एक इंजन होता है और उस इंजन के अंदर फ्यूल के स्ट्रोक्स लगते रहते हैं ना, तो स्ट्रोक क्या करता है, पा-, फ्यूल की टंकी से फ्यूल लेता है, इंजन में देता है, है ना, वापस लेता है, इंजन में देता है, जिससे इंजन को फ्यूल मिलता रहता है।
कंबशन होता है और फिर आपकी गाड़ी आगे बढ़ती है, है ना। तो इस प्रकार से यहाँ पर भी शब्द को यूज़ किया गया है कि चिड़िया भी अब आगे की साइड बढ़ रही है। बेड मतलब होता है स्ट्रिपी, है ना, तो स्ट्रिप्स यहाँ पर बनी हुई हो, जैसे आपको यहाँ पर इस चिड़िया में देखने को मिलेगी। इसके फेस को अगर आप देखोगे तो रेड, वाइट और ब्लैक कलर की स्ट्रिप्स यहाँ पर बन रही है। Then इस पैरा में लिखा हुआ है कि जो लेबर्नम ट्री है एंड the goldfinch bird है, है ना, तो ये जो गोल्डफिंच बर्ड क्या है, ये एक इंजन है उसकी फैमिली का, है ना, मतलब, अ, फैमिली को बिल्कुल सपोर्ट करने का काम कौन करती है, ये बर्ड करती है। Now she provides food to the young ones, ये अपने बच्चों के लिए फूड लाती है इधर उधर से उड़ के, and moves to the other branch end, है ना, और बिल्कुल बच्चों के पास पहुंच जाती है। Her dark coloured stiff face is visible as her body is yellow coloured and hides behind the yellow leaves. तो अब फिर अपने बच्चों से जैसे वो दूर जाती है तो अब क्या होता है कि धीरे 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 वो हाइड होना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि जो पेड़ की पत्तियां हैं वो भी येलो कलर की है और जो अपनी इसकी बॉडी है वो भी येलो कलर की है ना, बस उसका जो फेस था वो थोड़ा सा विजिबल अभी था। नेक्स्ट लाइन से अपने पास कि then with the eerie delicate whistle chirrup whispering she launches away towards the infinite and the laburnum subsides to empty. तो यहाँ पर ईरी का मतलब होता है वियर्ड और एकदम स्ट्रेंज, है ना। विसल चिरप मतलब होता है कि जेंटली विस्पर करना और चहचहाना। सबसाइड मतलब होता है डिमिनिश हो जाना, गायब हो जाना। तो इस लाइन में लिखा हुआ है कि after reaching the end of the branch, जैसे वो ब्रांच के एंड पर पहुंचती है, बर्ड एकदम स्वीट सी साउंड निकालती है and, uh, just like whispering and then four वहाँ से वो उड़ जाती है टुवर्ड्स the infinite sky. अब जैसे वो उड़ती है तो वापस से यार वो जो ट्री था लेबर्नम ट्री, वापस से वो डेथ लाइक हो जाता है, वापस से वो साइलेंट हो जाता है। तो इस प्रकार से दोनों के बीच के रिलेशनशिप को बताया गया है कि कैसे ट्री जो है वो शेल्टर प्रोवाइड करता है इन बर्ड्स को और ये जो बर्ड है वो लाइफ प्रोवाइड करती है उस ट्री को। तो अब कुछ इंपॉर्टेंट डिवाइसेस देख लेते हैं, लिटरेरी डिवाइसेस। तो पहला है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन मतलब जब आगे का शब्द रिपीट होता है, जैसे सितंबर सनलाइट, एस और एस रिपीट हो रहा है तो यहाँ पर एलिट्रेशन लगेगा। Tree trembles, T O T repeat हो रहा है तो यहाँ पर भी एलिट्रेशन लगेगा। Then अपने पास आ जाता है सिमिली। सिमिली मतलब क्या होता है, जब लाइक एज का प्रयोग किया जाता है तो sleek as a result, as a lizard, है ना, तो एज का प्रयोग किया गया है तो यहाँ पर सिमिली लग जाएगा। पर्सोनिफिकेशन, जब मानव और नॉन मानव की क्वालिटीज़ को कंपेयर किया जाए तो यहाँ पर जैसे अगर हम देखेंगे तो whole tree trembles and thrill, tremble करना, शेक करना, थ्रिलिंग जो एक्सपीरियंस है वो किसको रहता है, मानव को आता है ना, तो ये मानव की क्वालिटी है, ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी है। ट्री एक नॉन ह्यूमन है, तो जब नॉन ह्यूमन को ह्यूमन की क्वालिटी करते दर्शाया जाता है तो उसको अपन बोलते हैं पर्सोनिफिकेशन या मानवीयकरण। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अपने पास, पर्सोनिफिकेशन। लास्ट है अपने पास transferred epithet. And transferred epithet में क्या होता है, तो ये ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जिसके अंदर किसी भी वर्ड को ग्लोरीफाई करने के लिए या उसकी वैल्यू को बढ़ाने के लिए किसी और शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे हर बैड फेस, है ना। तो यहाँ पर फेस भी लिख सकते हैं तो, तो भी काम चल जाता है कि हर फेस आइडेंटिटी मास्क का मतलब उसका फेस एक आइडेंटिटी मास्क की तरह यूज़ हो रहा है कि उसकी बॉडी तो येलो है वो तो छुप गई, लेकिन फेस अभी भी दिख रहा था, है ना। तो यहाँ पर बेड फेस लिख रखा है कि बेड मतलब वो स्ट्रिपी फेस, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ट्रांसफर्ड एपिटेट। अब कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज देख लेते हैं, आप लोग इसको आंसर कीजिएगा। तो पहला अपने पास प्रश्न है, how did the poet describe the laburnum top, कैसे डिस्क्राइब किया जाता है? तो option A still and silently. Then second है कि what happened to the leaves of the laburnum tree, तो अब they are turning yellow, so option number B. Then how was the tree standing in the month of the September, तो tree was still and death like, ठीक है, option number A. When did the death like tree become alive? By arrival of the goldfinch bird, option number C. Why did goldfinch bird came towards the tree, क्यों आती है वो ट्री के पास में? To feed her younger ones, है ना, अपने यंग बच्चों को फीड करने, option number A. Where are the young ones of the goldfinch bird, कहाँ पर थे यंग वंस? तो they are on the thickness of the branch, है ना, मतलब ट्री में अंदर के साइड उसको रख रखा था उसने। Then what role does the tree play, तो ट्री क्या रोल प्ले कर रहा था? तो tree role as a means to feed her family नहीं, एज अ शेल्टर, ठीक है, सो ऑप्शन नंबर ए। तो ट्री एक शेल्टर की तरह यूज हो रहा था ना, क्योंकि फैमिली को फीड करने का काम तो गोल्डफिंच बर्ड कर रही है ना, ट्री नहीं कर रहा है। Then option number eight, question eight है कि how did the bird move to the other side of the branch, एकदम like a lizard, precautionary, option A. Then उसके बाद how did the bird arrive at the other branch of the tree, कैसे अराइव होती है वो? So with a creeping sound, silently, never arrived या flew away and then arrived at the branch. तो कैसे अराइव होती है? विद अ क्रिपिंग साउंड वो अराइव होती है। नेक्स्ट है अपने पास what happened after she fed her young ones, क्या होता है? तो she flew to the other side of the branch, है ना, जैसे वो यंग बर्ड्स को फ्री करती है, मतलब उनको खिलाती है, तो other side of the branch निकल जाती है।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हॉर्नबिल की poem three the voice of the rain को। तो दोस्तों हम देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम एकदम कमाल धमाल तरीके से इस पोएम को पढ़ने वाले हैं।
तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं हॉर्नबिल की poem three the voice of the rain को। तो यार ये एक बहुत ही कमाल की पोएम है और अगर हम लेटेस्ट सिलेबस को देखें तो यहाँ पर भी आपको इस पोएम को देखने को मिलेगा। देन uh, इस पोएम को लिखा है वॉल्ट वाइटमैन ने और ये बेसिकली एक कन्वर्सेशन है, एक वार्तालाप है पोएट और रेन के बीच में। तो यार हम देखने वाले हैं इस इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशन को जिसके अंदर रेन अपनी कंप्लीट जर्नी को भी यहाँ पर एक्सप्लेन करती है। सो, अगर हम इस पोएम को देखें तो यार इसकी एक ब्रीफ सी समरी मैं आपको बता दूंगा और साथ ही यहाँ पर हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो जिससे कंप्लीट आपका जो कवरेज है वो हो जाएगा। तो आप अपनी किताब को खोल के यहाँ पर इस पोएम को बिल्कुल मेरे साथ में पढ़ सकते हैं। तो स्टेंजा वन है हमारे पास एंड हु आर दो से लेकर बॉटमलेस सी तक। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट शब्द हैं जैसे हु आर दो, तो ये बेसिकली यार एक थोड़ा सा पोएटिक ट्विक है और यहाँ पर who are दो इसका मतलब होता है who are you ठीक है। तो आपके अटेंशन को ग्रैब करने के लिए इस प्रकार से स्पेलिंग में थोड़ी सी मिस्टेक की गई है। Then इसके बाद इटर्नल, इटर्नल का मतलब होता है नेवर एंडिंग, एक ऐसी चीज़ जो कभी ख़त्म ना हो। इनपेल्पेबल, इसका मतलब होता है who can not be describe, एक ऐसी चीज़ जिसको भाई शब्दों में बयान ना किया जा सके। सो इन लाइंस के अंदर पोएट आस्क करता है सॉफ्ट फॉलिंग शावर से या रेन से कि भाई तुम कौन हो, who are you. To which rain reply करती है एक स्ट्रेंज तरीके से, और रेन बोलती है कि भाई मैं पोएम ऑफ the earth हूँ, मतलब मैं इस पृथ्वी की कविता हूँ। And it rose continuously from the land and the bottomless sea in the form of vapour. फिर वो अपनी कंप्लीट जर्नी को बताती है कि भाई मैं कहाँ से राइज करती हूँ, मैं इस लैंड से यहाँ पर राइज करती हूँ, बॉटमलेस ओशन से राइज करती हूँ in the form of vapour, है ना। तो लैंड और ओशन दोनों से वेपर के फॉर्म में जो रेन है वो राइज करती है। सेकेंड स्टेंजा है अपवर्ड टू हेवन से लेकर लेटेंट अनबॉर्न, और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट शब्द है जैसे वेहंस। वेहंस का मतलब होता है वेयर। वेगली, वेग का मतलब होता है कोई ऐसी चीज़ जो कि क्लियर ना हो। डिसेंट, डिसेंट का मतलब होता है कम डाउन, है ना, नीचे आना, जैसे बारिश डिसेंट करती है। लेव, लेव का मतलब होता है वॉश, किसी चीज़ को धोना। एटॉमिक्स का मतलब होता है बहुत ही स्मॉल पार्टिकल्स, है ना, जो एटॉम्स रहते हैं, आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा स्मॉल पार्टिकल्स। Then latent मतलब होता है हिडन, है ना, जैसे आपने सुना होगा लेटेंट हीट मतलब हिडन हीट। सो इस कंप्लीट स्टेंजा के अंदर रेन बताती है पोएट को कि कैसे ये राइज करती है upwards in the sky in the form of vapour, ठीक है। तो ये आपके पास वाटर साइकिल आपको देखने को मिल रहा है। <coughs> इसमें आप देख सकते हैं कि जो रेन है वो इवेपोरेट करती है सबसे पहले, है ना, तो जो पानी है वो वेपर की फॉर्म में कन्वर्ट होता है। फिर वेपर जब सॉलिडिफाई होता है या वो वाटर के फॉर्म में कन्वर्ट होता है तो उसको हम कंडेंसेशन बोलते हैं। फिर जब वो फॉल करता है तो उसको हम प्रेसिपिटेशन कहते हैं। तो इस प्रकार से रेन कंप्लीट ये वाटर साइकिल यहाँ पर रहता है। तो बारिश बताती है कि मैं सबसे पहले वेपर के फॉर्म में ऊपर उठती हूँ एंड, um, ऑल्दो जो मेरा फॉर्म है, है ना, वो चेंज हो जाता है, लेकिन जो नेचर है वो हमेशा मेरा सेम रहता है। Rain comes down to wash the drought and provide water. तो यार जब बारिश नीचे की तरफ गिरती है तो वो क्या करती है, जितना भी सूखाग्रस्त इलाका रहता है उसको वॉश कर देती है, उसको पानी देती है और बाकी सभी लोगों को भी वो पानी देती है। Then, uh, वो डस्ट को, स्मॉल पार्टिकल्स को अर्थ के सरफेस से वॉश अवे कर देती है एंड, uh, जो सीड्स रहते हैं ज़मीन के अंदर उनको यहाँ पर जर्मिनेट करवाने में पानी की एक अहम भूमिका होती है ना। आपने देखा होगा किसान जो हमारे भाई बंधु हैं वो हमेशा इंतज़ार करते हैं बारिश का कि कब बारिश आएगी और हमारे खेत को हरा भरा कर देगी। तो जो रेन है यार वो सभी लोगों को बहुत ज़्यादा यहाँ पर मतलब सुख प्रदान करती है, जॉय प्रदान करती है और बेसिकली ये जैसे सीड्स को लाइफ प्रदान कर रही है ना, जो मरे हुए सीड हैं, मरे हुए इन the sense कि निर्जीव हैं, उनको जीव के रूप में कन्वर्ट करने का काम करती है ये बारिश। Then इसके बाद तीसरा स्टेंजा है एंड फॉर एवर से लेकर ड्यूली विथ लव रिटर्न्स तक। तो यहाँ पर uh, कुछ इंपॉर्टेंट शब्द है जैसे रेग्ड और अनरेग्ड। तो इसका मतलब होता है वेदर केयर्ड और not cared for, है ना, मतलब it does not affect the rain not the poet if someone listen to the rain और नॉट। तो भाई बारिश को कोई किसी का कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई उसको देखे ना देखे, कोई उसकी बात सुने ना सुने, कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है ना। बारिश थोड़ा ना आपसे पूछ के आती कि मैं आ जाऊँ क्या, अच्छा अभी रात को सब सो रहे हैं क्या ही आती हूँ, है ना, कोई मतलब नहीं है। तो ऐसा तो करती नहीं है बारिश, बारिश को जब आना है तब वो आ ही जाएगी, तो उसको किसी से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। तो rain says that by the day and night वो सभी को लाइफ, केयर, एनरिचमेंट, वाटर ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करती है। And rain keeps enhancing the beauty, है ना, हमेशा वो जो अपने आसपास की सुंदरता को बढ़ाती रहेगी एंड अर्थ को वो प्यूरिफाई करती रहती है, है ना, और लाइफ साइकिल को जीवित रखती है। जैसे प्लांट्स है तो प्लांट्स जो रहते हैं उनको जब तक पानी नहीं मिलेगा तब तक उनकी ग्रोथ नहीं रहेगी, है ना। तो रेन बहुत ज़्यादा फ़ायदा लोगों को पहुंचाती है। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आपसे पूछा जाता है कई बार कि रेन को सॉन्ग की तरह क्यों दर्शाया गया है, है ना। So rain is like a song जो कि ओरिजिनेट करती है from its birth place that is the earth, है ना। तो यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है सिंगर से, है ना, रेन को सिंस सॉन्ग से कंपेयर किया गया है। तो एक जो सिंगर होता है फॉर एग्जांपल अरिजीत सिंह, है ना, वो अपने दिल से गाना गाता है, तो वो अपने दिल से गाना गाता है, ऑडियंस तक वो गाना पहुँचता है, ऑडियंस क्या करती है, उस गाने की सराहना करती है और वो जो तारीफ़ ऑडियंस के द्वारा की जाती है वो वापस से अरिजीत सिंह के दिल तक पहुँच जाती है, है ना। तो एक कंप्लीट साइकिल है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर बताया गया है कि जो अर्थ है, है ना, अर्थ से पानी ऊपर जाता है, फिर वापस से वो वहाँ प्रेसिपिटेशन के माध्यम से नीचे आ जाता है, तो वो कंप्लीट साइकिल होता है। तो इसीलिए जो रेन है उसको सॉन्ग से कंपेयर किया गया है। नाउ ठीक है, यहाँ पर यही लिखा गया है कि finally it come backs to the place जहाँ पर उसका ओरिजिनेशन हुआ है and returns to the original position that is on the earth, वो वापस आ जाती है। तो इस प्रकार से पोएम होती है समाप्त। अब हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट लिटरेरी डिवाइसेस को देख लेते हैं। पहला है पर्सोनिफिकेशन। तो पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? मानवीयकरण, जहाँ पर एक नॉन ह्यूमन को ह्यूमन की क्वालिटी से दर्शाया जाता है, है ना। जैसे I am the poem of the earth and voice of the rain, ठीक है। तो voice of the rain, voice किसकी रहती है भाई? मानव की रहती है। और यहाँ पर किसकी दर्शाई जा रही है? रेन की। रेन एक नॉन, नॉन ह्यूमन थिंग है, है ना, और वॉइस एक ह्यूमन की क्वालिटी है। तो जहाँ पर नॉन ह्यूमन को ह्यूमन की क्वालिटीज़ के साथ दर्शाया जाता है उसको अपन बोलते हैं पर्सोनिफिकेशन या मानवीयकरण। नेक्स्ट आता है मेटाफर। तो जहाँ पर एक बेसिक सा कंपैरिजन होता है उसको मेटाफर बोलते हैं। जैसे I am the poem of the earth, तो रेन को पोएम ऑफ द अर्थ बोला जा रहा है, बेसिक कंपैरिजन है, तो यहाँ पर मेटाफर आपका अप्लाई हो जाएगा। हाइपर बोले, बढ़ चढ़कर बोले, बम बम बोले, है ना। तो इस प्रकार से इसको याद रख सकते हो। हाइपर बोले मतलब क्या होता है? जब बड़ा चढ़ाकर किसी बात को बोला जाता है, जैसे बॉटमलेस सी, एक सी जिसका कोई बॉटम नहीं है ना, तो ये तो बिल्कुल इम्पॉसिबल सी बात है, बहुत बड़ा चढ़ा कर बोल रखी है। इमेजरी, जहाँ पर आपके दिमाग में एक इमेज क्रिएट की जाती है, जैसे सॉफ्ट फॉलिंग शावर, धीरे धीरे गिरता हुआ पानी है ना, तो बिल्कुल दिमाग में इमेज बन जाती है, तो यहाँ पर ये लिटरेरी डिवाइस यूज़ हो रहा है। बढ़ते हैं अब हम आगे और कुछ एमसीक्यूज यहाँ पर कमाल के सॉल्व कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि जो वॉइस ऑफ द रेन है ये कन्वर्सेशन है किन चीज़ों के बीच में। तो यार जो वॉइस ऑफ द रेन है ये कन्वर्सेशन है पोएट और रेन के बीच में। So option number A. Poem क्या पूछता है सॉफ्ट फॉलिंग शावर से, हु आर यू, कौन हो भाई तुम। So option number C is the right answer. Now rain क्या रिप्लाई करती है, तो रेन रिप्लाई करती है कि she is the poem of the earth, option number B. Now why does the rain tell the poet that she can not be touched, क्यों बोलती है कि मुझे टच नहीं किया जा सकता, तो इसलिए बोलती है because she rises in the form of water vapour, vapour के फॉर्म में राइज आती है तो इसलिए उसको टच नहीं किया जा सकता। Now from which two places does the rain rise in the form of water vapour, तो दो प्लेस बताई थी, एक तो लैंड और एक bottomless sea. So option A. What happens to the earth when rain falls back to the surface of the earth, क्या होता है जब वापस रेन फॉल बैक करती है सरफेस ऑफ द अर्थ में, तो ब्यूटीफाई और प्यूरिफाई कर देती है पूरी अर्थ को। So option number B. Now how does the rain help the seeds inside the earth, तो वो सीड्स को प्रोवाइड करती है लाइफ और उनको बढ़ने में मदद करती है, ग्रो होने में मदद करती है। So option B. What does the rain do when she does not care if anybody bothers, uh, about the deeds or not? She talks to the land, she works harder, she completes her work and comes back home. ठीक है, so option number D कि अपना काम करती है, जैसे रेन है वापस से पृथ्वी पर आ जाती है, तो उसका कंप्लीट साइकिल चलता रहता है। देन प्रश्न नंबर 9 है कि what does the poet compare the rain with, तो रेन को यहाँ पर एक गाने से कंपेयर किया जाता है ना, अपनों ने अरिजीत सिंह वाला एग्जाम्पल देखा था। लास्ट प्रश्न है why does the poet compare the rain with a song, तो सॉन्ग से क्यों यहाँ पर कंपेयर किया जाता है, because they share the common journey है ना। तो यहाँ पर सॉन्ग भी जैसे एक साइकिल बनाता है, रेन भी उस प्रकार से एक साइकिल बनाती है, वापस अर्थ पे आ जाती है। So option C is the right answer.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम हॉर्नबिल की पोएम द चाइल्डहुड को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिएगा इस वीडियो को, और इस वीडियो के अंदर हम कुछ कमाल धमाल क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं, जिससे कंप्लीट पोएम हमें समझ में आ जाएगी पोएम को।
तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं हॉर्नबिल की पोएम 4 जिसका नाम है चाइल्डहुड। तो यार एक बहुत ही कमाल की पोएम है और अगर हम लेटेस्ट सिलेबस देखें CBSE का तो उसके अनुसार भी ये जो पोएम है वो आपके सिलेबस का एक भाग है। तो आप अपनी हॉर्नबिल की किताब में देख लेना, यहाँ पर जिन जिन चीज़ों पे मैंने टिक कर रखा है वो आपके सिलेबस में है और जिन पर क्रॉस है जैसे landscape of the sun, ailing planet and browning version, वो आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं है। बढ़ते हैं हम आगे और इस कमाल के चैप्टर को, कमाल की पोएम को लिखा है मार्कस नेटन ने और इस पोएम के अंदर वो अपने लॉस्ट चाइल्डहुड के बारे में सोचते हैं और वो सोचते हैं कि यार वो कौन सा टाइम था जब मैंने अपने चाइल्डहुड को खो दिया, अपनी इनोसेंस को मैंने खो दिया।
तो वो वेरियस यहाँ पर सर्कमस्टांसेस को इमेजिन करते हैं कि क्या ये वो टाइम तो नहीं था, वो टाइम तो नहीं था। तो उन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। और कहीं ना कहीं आप भी अपने प्रीवियस चाइल्डहुड को एकदम यहाँ पर से इमेजिन कर पाएंगे जब आप इस कंप्लीट पोएम को यहाँ पर पढ़ लेंगे। तो तो हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन इस पोएम के देखने वाले हैं और बिल्कुल कंप्लीट वे में हम इस पोएम को देखेंगे। ठीक है, सो आप अपनी हॉर्नबिल की किताब को चाहें तो खोल सकते हैं। स्टेंजा वन है when did my childhood go से लेकर वॉज that the day तक। तो इस पोएम में यहाँ पर मतलब इस स्टेंजा के अंदर एक इंपॉर्टेंट शब्द है जो कि ये सीज्ड। सीज्ड का मतलब होता है कम टू एन एंड, है ना, किसी चीज़ का अंत आ जाना। सो इन लाइंस के अंदर पोएट वंडर करता है कि यार उसका जो चाइल्डहुड है कब वो ख़त्म हो गया, कब उसका एंड आ गया। वो अपने आप से इस प्रश्न को पूछता है एंड uh, वो पूछता है कि क्या जब मैं 11 साल का हुआ, क्योंकि यार सब लोग बोलते हैं कि 11 साल के बाद आप बड़े हो जाते हो, है ना, क्योंकि उस टाइम पर के बाद फिर घर वाले भी आपसे इस प्रकार से बिहेव करते हैं एकदम कि आप बड़े हो गए हो। तो बोलता है कि क्या वो 11 साल का टाइम था जब मैं uh, बड़ा हो गया, तब मेरा चाइल्डहुड लॉस्ट हो गया, या was it the day when he realize that hell and heaven existed and yet could not be found in the geography, है ना, कि क्या ये वो टाइम था जब मतलब मैंने ज्योग्राफी की किताब पढ़ी और बिल्कुल सारे लोगों से मैंने कंसेप्ट सुना था कि भाई स्वर्ग होता है, नरक होता है, लेकिन वो मैं ज्योग्राफी की मैप पर नहीं ढूंढ पा रहा था। तो क्या ये वो टाइम था जब मेरा जो बचपन है वो खो गया था। Then he realize that they are imaginary places and actually do not exist in the world, है ना। और उस टाइम पे उसको रियलाइज होता है कि ये जो नरक है, स्वर्ग है, सब तो इमेजिनरी प्लेसेस हैं और ये एग्जिस्ट नहीं करती है इस दुनिया के अंदर। सेकेंड स्टेंजा है when did my childhood go, was it the time I realize that adults were not all they seem to be, से लेकर वॉज that day. तो इसमें एक इंपॉर्टेंट शब्द है प्रीच्ड। प्रीच्ड का मतलब होता है टॉक या स्पोकन, है ना, किसी चीज़ को बोला गया हो। So in the above stanza poet again repeat करता है सेम क्वेश्चन को कि कब उसका जो चाइल्डहुड है वो ख़त्म हुआ। वो वंडर करता है कि क्या ये वही दिन था जब उसने इस दुनिया को एक नए नज़रिए से देखना स्टार्ट किया। परसेप्शन मतलब नज़रिया। दैट जो एडल्ट्स होते हैं वो हिपोक्राइट्स होते हैं ना। हिपोक्राइट्स मतलब होता है दोगले, कि जो वयस्क लोग हैं, जो एडल्ट्स हैं वो दोगले हैं एंड uh, वो वैसे नहीं है जैसे वो दिखते हैं, है ना। वो बिल्कुल दो धारी तलवार की तरह काम करते हैं, आगे से कैसे पीछे से कैसे। तो क्या ये वही टाइम था जब मैंने अपने बचपन को खो दिया? Now the adults who talk of love, preached of love and yet never behaved so lovingly. तो आपने देखा हो अगर कुछ इंसानों को वो बिल्कुल प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करते हैं लेकिन पीछे से छुरा घोंप देते हैं। तो क्या ये जो डबल फेस्ड रियलिटी है, जब मैंने इस रियलिटी को फेस किया, क्या तब मेरा जो बचपन था वो गुम हो गया?
तीसरा स्टेंजा है when did my childhood go से लेकर but my own and mine alone was that the day. तो इस स्टेंजा में पोएट डेलिब्रेट करता है, वापस से सेम क्वेश्चन को पूछता है कि कब उसका जो चाइल्डहुड है वो लॉस हुआ, और uh, वो अपने आप से और पॉसिबिलिटीज़ को तलाशने की बात यहाँ पर करता है। फिर वो वंडर करता है the day he realise that his mind was his own, है ना। पहले बचपन में लग तो लगता है कि यार ये जो दिमाग है अपना नहीं है, बस जो सामने वाला बोलते हैं वो कर लेते थे, लेकिन अब उसको रियलाइज़ हो जाता है कि बिड़ू भाई ये दिमाग अपना है, है ना, और हम इसको जैसे चाहें वैसे यूज़ कर सकते हैं, जो चाहें जो सोच सकते हैं, and we are not bound by anyone, किसी से हम बाउंड नहीं है। तो क्या ये वो टाइम था जब मेरा जो चाइल्डहुड है वो गुम गया था। Now when he sensed his own individuality and a separate personality, और उसको यहीं पर ये भी रियलाइज़ होता है कि यार उसका खुद की एक इंडिविजुअलिटी है, है ना, खुद का एक अस्तित्व है, खुद की एक अलग पर्सनैलिटी है। तो क्या ये वो टाइम था जब उसका चाइल्डहुड खो गया था। फोर्थ स्टेंजा है where did my childhood go से लेके that's all I know. तो इसमें एक शब्द है इन्फेंट। इन्फेंट मतलब होता है न्यू बॉर्न, है ना, नवजात शिशु। तो लास्ट स्टेंजा है और इसमें पोएट बहुत ज़्यादा सैड है यार अब लॉस्ट चाइल्डहुड को लेके, एंड वो कंक्लूड करता है कि यार ये जो चाइल्डहुड है शायद किसी एक अनजान जगह पर चला गया है जहाँ से वो कभी भी वापस नहीं आएगा। लेकिन वो चेरिश करता है अपनी इनोसेंस को कि यार ठीक है, जो मैं इनोसेंस था, जो चाइल्डहुड के डेज थे वो बहुत ही अच्छे थे, एंड अब तो ये चले गए हैं, लेकिन हाँ इसको किसी में नए बेबी में देख सकता हूँ। इसलिए आपने देखा होगा हम लोगों को जो नए बेबी रहते हैं, है ना, उनको हम प्यार करते हैं, उनको अच्छे से हम सहलाते हैं और उनमें कहीं ना कहीं हम अपना बचपन देख रहे होते हैं। तो वो भी बोलता है कि यार शायद मेरा बचपन तो कहीं खो चुका है, लेकिन हाँ इस प्रकार का जो बचपन है मैं वो देख सकता हूँ किसी नए बेबी के अंदर। नाउ अब तो सिर्फ उसके पास वो जो पुरानी यादें हैं, स्वीट मेमोरीज़ हैं, वही है अपने चाइल्डहुड की, जो भी धीरे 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 फेड अवे हो जाएगी। वो एक कन्वे भी करता है मैसेज को यहाँ से कि जो इनोसेंस है चाइल्डहुड की वो स्टे रहती है till the time he is an infant, है ना, कि जब तक कोई बच्चा नवजात है, तीन चार पाँच साल का रहता है, तभी तक वो इनोसेंट रहता है, उसके बाद तो भाई उसको सब कुछ पता लग जाता है और बिल्कुल वो भी चतुर चालाक हो जाता है। Then यहाँ पर से कुछ लिटरेरी डिवाइसेस को हम देख लेते हैं। जैसे पहला है रैशनलिज्म। तो रैशनलिज्म में क्या होता है, जब पोएट इस पोएटिक डिवाइस का यूज़ करता है, है ना, तो जैसे poet rationalises the lost childhood when he was 11 and when he found out that hell and heaven does not uh, uh, found in the geography. तो रैशनलिज्म मतलब होता है कहीं ना कहीं एक दिमाग लगाना, एक लॉजिक लगाना। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि पोएट ने लॉजिक लगाया है, है ना, कि क्या मैं जब 11 साल का था तब तो मेरा नहीं हो गया था। तो कॉज इफेक्ट आप बोल सकते हो। तो जहाँ पर इस प्रकार की रिलेशनशिप रहती है वहाँ पर हम रैशनलिज्म अलंकार लगाते हैं, पोएटिक डिवाइस लगाते हैं। राइमिंग स्कीम आपको इस पोएम में न के बराबर ही देखने को मिलेगी, है ना। तो ये फ्री वर्ड्स है वैसे तो। रिफ्रेन का मतलब क्या होता है, जब किसी भी लाइन को बार बार रिपीट किया जाता है, जैसे when did my childhood go, भाई साहब बार बार इस लाइन को रिपीट कर रखा है। वॉज that the day, तो इस राइट लाइन को भी बहुत बार रिपीट कर रखा है। इंडिविजुअलिटी मतलब क्या होता है, जहाँ पर वो अपने आप को डिस्कवर करता है। जैसे हम स्टेंजा तीन में देखेंगे कि वो अपने आप को डिस्कवर करता है कि मेरे खुद का थॉट्स हैं, मेरे खुद के माइंड है, मेरे खुद की सेपरेट पर्सनैलिटी है। तो वहाँ पर इंडिविजुअलिटी पोएटिक डिवाइस यूज़ हुआ है। Then antithesis मतलब क्या होता है, जहाँ अपोजिट शब्दों का यूज़ किया जाता है। जैसे ऑक्सीमोरॉन में भी हम अपोजिट शब्दों का यूज़ करते हैं, तो हेल एंड हेवन है ना, अपोजिट शब्द हैं। एलिट्रेशन मतलब तो आगे के जो वर्ड्स रिपीट होते हैं, जैसे the time तो टी टी रिपीट हो रहा है, my mind M M repeat, whichever way है ना, तो यहाँ पर डब्ल्यू रिपीट हो रहा है थॉट्स में, इसमें टी रिपीट हो रहा है। बढ़ते हैं हम आगे और कुछ एमसीक्यूज को देख लेते हैं चाइल्डहुड चैप्टर के। तो पहला यहाँ पर एमसीक्यू है कि what is the poem Childhood about, ये पोएम किस बारे में है। तो यार ये जो पोएम है ये पोएट के लॉस्ट चाइल्डहुड के बारे में, तो ऑप्शन नंबर ए। नाउ किस एज पर पोएट को रियलाइज होता है कि उसने अपना चाइल्डहुड खो दिया था, तो जब वो 11 साल का था, option number B. Then what the poet could not find in the geography book, it is the hell and heaven. What did the poet find out about the hell and heaven? That they could not be found in geography books. They are all imaginary places, है ना, तो they could not be found in geography books. तो ये उसको यहाँ पर मिलता है। और they were imaginary places. तो मेरे हिसाब से इसका answer both A and B होगा, है ना, कि ए भी सही है और बी भी सही है। Then next अपने पास कि what did the poet realize about the adults. Adults के बारे में क्या रियलाइज करता है वो, that they are mature, have to earn, that they are not what they seem to be, है ना, they are hypocrites. तो option number C. Then, uh, why are the adults not what they are seem to be? Because, uh, they talk and preach of love but do not act so. So option number A. What did the poet realize about his mind when he lost his childhood? क्या उसको realize होता है? That whenever he can use it whenever he wants, है ना, तो उसने यही देखा था कि वो अपने माइंड को जैसे चाहे वैसे यूज़ कर सकता है, तो option number A. Then, uh, what did the poet conclude about his lost childhood at the end of the poem? क्या कंक्लूड करता है वो? That, uh, it went to another dimension, it went to some forgotten place. ठीक है, सो ऑप्शन नंबर बी कि वो किसी अनजान जगह पर चला गया है। Then, uh, where, uh, could he see the childhood now? In the infant's face. ठीक है, किसी भी नवजात शिशु के फेस में उसको देखने को मिलेगा। And who is the poet of this poem Childhood? तो ये आपको बताना है ना, आपने देखा ही था, Marcus Natten is the poet of this poem.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम हॉर्नबिल की पोएम फादर टू सन को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ कमाल धमाल क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं।
तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं हॉर्नबिल की पोएम फाइव फादर टू सन को। तो इस पोएम को लिखा है एलिजाबेथ जेनिंग ने और इस पोएम के अंदर वो एक पिता के एंग्विश को, पिता के दर्द को यहाँ पर दर्शाती है।
और वो दर्द क्या है? वो दर्द ये है कि यार एक पिता का इतना अच्छा रिलेशन नहीं है अपने बेटे से। उसका जो बेटा है अब वो बड़ा हो चुका है, लेकिन वो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा बिजी है। Father is also bitter about the generation gap, है ना, दोनों के बीच में एक जनरेशन गैप भी यहाँ पर क्रिएट हो चुका है और इसके कारण एक जो अलगाव की फीलिंग है वो भी यहाँ पर उत्पन्न हो चुकी है। ना वो यहाँ पर शेयर करते हैं इस फीलिंग को by saying that he does not know much about him, है ना, कि मुझे यार अपने बेटे के बारे में इतना ज़्यादा नहीं पता और न ही कोई साइन ऑफ अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। वो चाहता है कि यार जो हमारा रिलेशनशिप है, अ, ये बिल्कुल वैसा हो जाए जो एकदम बचपन में हुआ करता था, है ना, वो जो निर्दोष बॉन्ड था फादर और सन के बीच में, बिल्कुल उस प्रकार का बॉन्ड वापस से हमारा क्रिएट हो जाए। और, अ, अभी उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है कि यार दोनों के बीच की जो दूरियाँ हैं वो बढ़ रही हैं। अब इस पोएम की हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को एक बार देख लेते हैं। तो पहले स्टेंजा को आप खोल लीजिएगा अपनी किताब हॉर्नबिल के अंदर, आई डू नॉट अंडरस्टैंड से लेकर येट हैव आई किल्ड तक। एंड, uh, इस स्टेंजा के अंदर जो पोएट है वो अपनी फीलिंग को शेयर करता है, वो अपने रिलेशनशिप को अपने बेटे के साथ जो भी रिलेशनशिप है उसके बारे में बताता है। वो बोलता है कि ऑल्दो हमने, मतलब हम बहुत सालों से एक ही घर में रहे हैं, लेकिन फिर भी हम एक दूसरे को नहीं समझ पाते हैं। And, uh, he does not also know anything about his son, है ना, कि मुझे अपने बेटे के बारे में कुछ भी नहीं पता है कि उसकी पसंद क्या है, उसकी नापसंद क्या है। और, uh, मैंने उसके साथ जो रिलेशन है उसको बिल्ड करने की कोशिश भी की, लेकिन यार जितने भी मेरे प्रयास थे वो सब व्यर्थ हो गए। They went in vain and, uh, his son has challenge as he has grown up, है ना। और यहाँ पर ये भी बताया गया है कि जो उसका बेटा है वो चेंज हुआ है ना, he has changed as he grow up. तो जैसे जैसे वो बड़ा हुआ है वो उसका व्यवहार एकदम बदलता गया है। नाउ सेकेंड स्टेंजा आपके स्क्रीन्स पर हैं, द सीड आई स्पेंड से लेकर आई कैन नॉट शेयर तक। और, uh, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट शब्द है सोन, जिसका मतलब होता है किसी भी चीज़ को उगाना, है ना। So father uses I in the first line. जो फादर है वो बार बार आई शब्द का प्रयोग यहाँ पर करते हैं ताकि वो एक्नॉलेज कर सकें उनके रोल को कम्युनिकेशन गैप में, है ना। तो यहाँ पर वो सिर्फ पूरा का पूरा ब्लेम अपने सन पर नहीं डालते हैं, वो बोलते हैं कि भाई ये जो कम्युनिकेशन गैप है इसके अंदर एक बड़ा रोल मेरा भी है, इसलिए वो यहाँ पर आई शब्द का प्रयोग करते हैं इस स्टेंजा के अंदर। He says that despite all the effort, his son was his another place and, uh, that the father cannot access, है ना, कि मतलब जितने भी मैंने एफर्ट किए वो सारे व्यर्थ तो हुई हैं। हमेशा जो मेरा बेटा है वो एक अलग ही जोन में रहा है, एक अलग ही प्लेस पर रहा है जिसको मैं एक्सेस नहीं कर पाता हूँ। They used to talk to each other like strangers, है ना, और घर में भी वो एक दूसरे से बिल्कुल एक अजनबी की तरह यहाँ पर बात करते हैं और बिल्कुल उनके बीच में कोई भी साइन ऑफ अंडरस्टैंडिंग नहीं देखने को मिलता है। His child used to look like him and yet uh, did not know what his son loved, है ना। वो बोलता है कि अब सिंस वो मेरा बेटा है तो बिल्कुल दिखता तो मेरे जैसा है, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि उसको क्या पसंद है, क्या चीज़ें उसको अच्छी लगती है।
थर्ड स्टेंजा है आपके पास साइलेंस अराउंड अस से लेकर sorrow a new love. So यहाँ पर इंपॉर्टेंट शब्द है प्रोडिगल। प्रोडिगल मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि फ्रीली पैसों को खर्च करता है, है ना। तो there is a silence between them, दोनों बाप और बेटे के बीच में एक साइलेंस है। And as a child he was a prodigal son, है ना। यहाँ पर बताया जाता है कि जब वो बच्चा था तो भाई बहुत ज़्यादा खर्चीला था। And now his father wanted him to return to his house, है ना। और अब उसके पिता चाहते हैं कि यार वो वापस से अपने घर पर आ जाए। And the one he knew, he did not wanted his son to move around, है ना। वो नहीं चाहते कि यार मेरा जो बच्चा है वो पूरे विश्व में दर दर की ठोकरें खाएं। एंड uh, वो रेडी हैं कि भाई मैं वो तेरी पुरानी सारी आदतों को भुलाने को तैयार हूँ, सारे सोरोस को मैं बिल्कुल भूल जाने को तैयार हूँ, बस तू वापस से लौट के आ जा। He wanted to love him again, है ना। वो चाहते हैं कि वापस से उसको उसी प्रकार से प्यार करें जैसा कि वो बचपन में उसे किया करते थे। फोर्थ स्टेंजा है फादर टू सन से लेकर loving for something to forgive. तो यहाँ पर जो बेटा है अब की बार वो बोलता है and for the first time वो यहाँ पर एक्सप्लेन करता है कि वो क्या फील करता है भाई साहब इस केस में। अभी तक अपनों ने फादर के बारे में तो देखा, लेकिन अब सन क्या यहाँ पर फील करता है। तो वो भी बहुत ज़्यादा दुखी है कि उन दोनों के बीच में जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है। एंड uh, वो शेयर करता है that he is at a point where he does not understand himself, है ना। बोलता है कि यार अब मैं ऐसे पॉइंट पे आ चुका हूँ जहाँ पर ना मैं खुद को समझ पा रहा हूँ ना पिता को समझ पा रहा हूँ। His anger arises out of his sadness, उसके दुख से उसका एक गुस्सा भी वहाँ पर झलक रहा है। And it is quite clear that both sides lies the same frustration, है ना। तो दोनों ही साइड्स में एक वो फ्रस्ट्रेशन की फीलिंग है एंड uh, उन दोनों के रिलेशनशिप के बारे में। They both wanted to forgive each other, दोनों ही चाहते हैं कि यार एक दूसरे को माफ़ करें, लेकिन वो इसके लिए एक, uh, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं निकल पा रहे कि कैसे एक दूसरे को माफ़ किया जाए। Both of them put out an empty hand for the other to seek always in a vain, ठीक है। तो एक व्यक्ति जब हाथ आगे बढ़ाता है तो दूसरा उस टाइम पे रिलेक्टेंट रहता है, दूसरा जब आगे बढ़ाता है तो पहला रिलेक्टेंट रहता है। तो बिल्कुल इस प्रकार से दोनों के बीच की जो सुलह है वो नहीं हो पा रही है। सो अब यहाँ पर कुछ लिटरेरी डिवाइसेस हैं जैसे सिमिली। तो सिमिली मतलब जहाँ पर लाइक और एस का प्रयोग किया जाता है, जैसे we speak like a stranger, तो यहाँ पर लाइक का प्रयोग है तो सिमिली अलंकार हो जाएगा। एलिट्रेशन जहाँ पर आगे के शब्द रिपीट होते हैं, जैसे साइलेंस अराउंड अस, तो एस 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 रिपीट हो रहा है तो यहाँ पर एलिट्रेशन लग जाएगा। मेटाफर बेसिक कंपैरिजन है, जैसे आई स्पेंट और sown it where and the land is his and none of him, तो बेसिक कंपैरिजन है यहाँ पर, तो इसको अपन बोल सकते हैं मेटाफर। बढ़ते हैं अब हम आगे और कुछ एमसीक्यूज को देख लेते हैं। फादर टू सन के पहला है कि इसके पोएट कौन है, तो पोएट है हमारी एलिजाबेथ जेनिंग। Then idea क्या है इस पोएम का, है ना, what is this poem about, तो it is about the unsettling relationship between the father and the son. Then how old is the son when his father rants about his agony to his son, ठीक है। तो अभी सन कितना बड़ा है जब उसके पापा उस सन uh, से बिल्कुल बात नहीं कर रहे हैं ना। तो बेसिकली uh, चलो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा।
Next है father tells him that although they have lived in the same house for years, he, तो he does not understand him, option number C. Next है what happened when he tried to build a relationship with him in his childhood. तो क्या होता है जब वो चाइल्डहुड में उसके साथ रिलेशनशिप बनाते हैं, so his efforts went in vain. Then does father know about his son's likes and dislike? तो no, option B. Why does not the father use, uh, I in the line the seed I spent, है ना? Why does the father use I in the line? तो आई को क्यों यूज करते हैं वो जो फादर हैं, ताकि वो एक्नॉलेज कर सकें उनका रोल कम्युनिकेशन गैप में, option A. Despite all his effort to fix the communication gap, uh, the son was able to understand him? No. Then what is the meaning of the child is built to my, uh, design, yet what he loves I cannot share? इसका मतलब है कि the son है, he looks like him and, uh, they share everything. नहीं, the son looks like him yet they don't share everything to share, है ना, तो ऑप्शन बी। देन नेक्स्ट है what is the meaning of the word prodigal. तो इसका मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा खर्चीला हो, है ना, तो समवन स्पेंडिंग मनी फ्रीली, तो ऑप्शन नंबर सी।
तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हों, सवाल या सुझाव हो तो उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।